कटने की विजय रागावगर सीट से बीजेपी के संजय सत्तेंद पाठक विजय हुए है उन्होंने नीरज दादा को हरा दिया है और तैम हाना जा रहा था कि संजय पाठक की जीत होगी इस पर मतदान कराया था इस पर जनता की राय ली थी जनता से पूछा और उन्हें तैय किया था कि जब पचास फीजदी से ज़्यादा लोग उनके पक्ष में होंगे तब ही वे टिकेट मांगेंगे तब ही वे चुनाव रड़ने मैदान में उतरेंगे और उनको समय भी पूरा मतदान प्रक्रिया अपनाई गई पूरिंग सेंटर्स बने पूरिंग बूर्थ पर जाके लोगों ने बोट दिया और संजे पाथक से कहा कि आप चुनाव रड़ें काफी लोग पूरी अपने शेत्र में उसके बाद संजे पाथक चुनाव रड़ पाथक की जीत है वो बहुत सामान घटना है कोई पड़ी घटना नहीं है क्योंकि जिस तरह से काम करते हैं उस तरह से कोई भी जन्नेता काम करे तो फिर वो पीशे नहीं हो सकता और मैं बताना चाहँगा कि एक बार चर्चा थी तो संजे पाथक के बारे में अभी नीता ले माजरा है वो विजय रगवगार में है अधी कुछ कहना चाहेंगा आप बिलकुल बिलकुल कटनी में हमेशा से भारती जन्ता पार्टी का प्रभा भी रहा है और संजे पाथक एक मज़े हुए नेता है अपने आपके खुद ही वो बहुत लोकतांत्रिक गरती है इसलिए ज जन्ता जैसे अपना नायक मान ले फिर उसके सामने कौन खड़ा हो सकता है कोई भी रही और यही देखने को मिला संजे पाथक की कई सारी खुबिया है वे बिजनसमेन है बड़े उद्योपती है उसके साथ साथ वो बहुत सरह हिदे एक आम आदमी की तरह वेवार करते हैं पैसे की ठसक पैसे का रसूख उनमें नहीं दिखता है जब लोग उनसे मिलते हैं तो लगता है कि हम अपने बीच के किसी अपने ही आदमी से मिलना है यह उनकी सबसे बड़ी खोबी है संजे चाहे स्वास्तित से तड़कते हुए बीमारियों से करहते हुए लोग हो या पैसे मिलना है जब लोग है और मुझे रखता है कि संजेप अठर जैसे विक्ति को हमेशा कोई बड़ा ऐसा मंत्रा रह देना शही है कि जहां वो खुल कर काम कर सके क्योंकि उनके पास इश्वर का दिया हुआ सब कुछ है उनके पास उनको काम लिगा तो मुझे रखता है क वो उस काम को भी नई उचाईयों तक पहुँशाएंगे उनको 92,213 वोट विजय रागवगर के लोगों ने दिये हैं वहीं जो नीरज हैं उनको काफी कम वोट मिले हैं उनको 99,182 वोट मिले हैं और मुझे लगता है कि जब संजेपाथक मंत्रदेश की विधान सभा में व जर्दारों के बारे में हम चर्चा के इस दौर को जारी रखेंगे आप देखते रहें दखल नीव्यूस आप देख रहे हैं दखल नीव्यूस